Question number thirty, the domain of the function f defined by f x is equals to under root four minus x plus one upon x square minus one is equal to, आपको बताना है। ठीक है, इसको हम देख लेते हैं। देखिए, आपको इस फंक्शन में दो फंक्शन और दिए हैं। अब यहाँ पर आप ये समझिए कि ये दोनों फंक्शंस जो हैं आपके स्क्वायर रूट फंक्शन हैं, कभी भी रूट नेगेटिव नहीं होता है, तो ये दोनों ज़ीरो से लेस देन होने से तो रहे, या तो ज़ीरो के बराबर होंगे या ज़ीरो से बड़े होंगे। अब आप अगर इस फंक्शन को देखते हैं तो यहाँ पर ये ज़ीरो भी नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर ये ज़ीरो होगा तो, तो यहाँ पे आपको वन अपॉन ज़ीरो मिल जाएगा, जो कि नॉट डिफाइंड है। तो ये फंक्शन ज़ीरो के बराबर हो सकता है, उससे बड़ा हो सकता है, और ये सिर्फ ज़ीरो से बड़ा हो सकता है। ठीक, clearly under root four minus x is greater than equals to zero, और यहाँ पर under root x square minus one is only greater than zero. ठीक है, इसको ज़ीरो नहीं होना है। अब इसको आपने सॉल्व किया तो आपको ये क्या मिल रहा है, four minus x is greater than equals to zero, या फिर x minus four is less than equals to zero. तो ये आपको मिल रहा है finally, this implies x is less than equals to four. ठीक, उसी तरह यहाँ पर x square minus one is greater than zero, तो x square is greater than one, ये आपको मालूम ही है, एक्स इज या तो ग्रेटर देन वन होगा और x is less than minus one होगा। ये चीज़ आप समझ गए हैं। देखिए, अगर ये पॉजिटिव होता तो नो डाउट आपको x is greater than one मिलता। अब यहाँ पे आपने माइनस साइन का मल्टीप्लाई किया तो ये साइन रिवर्स हो गया। इस तरह से इसको याद रखिए आप, जब भी आप किसी चीज़ में नेगेटिव साइन का मल्टीप्लाई करते हैं तो इनइक्वलिटी रिवर्स हो जाती है। तो मैंने यहाँ पे माइनस साइन का मल्टीप्लाई किया तो इनइक्वलिटी ऐसी हो गई। तो या तो आपको ऐसा मिलेगा या तो ऐसा मिलेगा। ठीक है, और ये दोनों और वाले केस है और ये वाला जो केस है ये साथ में है, तो ये एंड है। ठीक, क्योंकि एफ एक्स में ये दोनों साथ में आ रहे हैं इसीलिए एंड है। या इसको वैसे समझिए, आप अगर इसका एलसीएम लेते तो आपको क्या मिलता है यहाँ पे, under root four minus x into x square minus one, ये दोनों मल्टीप्लिकेशन में होते इसीलिए एंड आ रहा है। ठीक, तो हियर अब यहाँ पे आपका डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा तो ये क्या मिल रहा है आपको, x is less than equals to four and x is greater than one और x is less than equals to four and x is less than minus one. अब यहाँ पर आप देखिए x फोर से छोटा है, बराबर है और वन से बड़ा है, इसको मैं इधर लिख देता हूँ, एक ही बात है वो तो, x is greater than one and x is less than equals to four. तो ये तो सिंपली कैसा हो जाएगा आपका, वन कॉमा फोर और यहाँ पे square bracket less than equals to four में स्क्वायर ब्रैकेट आपका क्लोज इंटरवल और ग्रेटर देन में ओपन इंटरवल। और, और मतलब क्या हो गया आपका यूनियन, ये आप जानते हैं। अब इसमें आप देखिए x is less than equals to four, तो इसमें वैल्यूज क्या हो सकती है x की, four three two one zero minus one and so on. और x is less than minus one में क्या हो सकती है, Minus two, minus three, minus four और इवन माइनस टू पर भी आएगा, क्योंकि माइनस टू माइनस थ्री ये भी फोर से छोटे हैं। अब इन दोनों में आप देखिए, क्योंकि बीच में एंड आ रहा है तो एंड में हम सिर्फ कॉमन एलिमेंट्स देखते हैं, तो ये वाली चीज़ प्रिवेल करेगी, ये नहीं आ पाएगा, एंड में छोटी चीज़ ही आती है, ये बड़ा पड़ गया, इसीलिए x is less than minus one. अब x is less than minus one है तो ये क्या होगा, ग्रेटर देन माइनस इन्फिनिटी होगा, ये आप जानते हैं। तो ये क्या हो गया आपका माइनस इन्फिनिटी, यहाँ पे open interval comma minus one open interval, ठीक है। यहाँ, यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट लग गया, वैसा समझिएगा कि क्लोज इंटरवल है ये, चाहे तो आप यहाँ पे कर्ली ब्रेस लगा लीजिए, आपको कन्फ्यूजन ना हो। ये तो ऐसे नॉर्मल ब्रैकेट लगाए थे मैंने बताने के लिए कंडीशन को। ये यहाँ पर जो आपको आखिरी में मिल रहा है ये असल ब्रैकेट्स हैं, वन फोर यूनियन, ठीक। इसको आपने इधर उधर लिखा, commutative law, minus infinity minus one union one four, ठीक, देख लीजिए आप, ऑप्शन नंबर ए ये इसका आंसर है।